Hello everyone, कैसे हो आप सभी लोग, यह हमारी second class is geometry, first class में हमने lines and angles कुरी तरह से complete कर लिया था, अगर वो वीडियो आपने नहीं देखिए तो वो वीडियो देख लेना, यह क्या आगे का part है, ठीक है, इस वीडियो में हम polygon कुरी तरह से discuss करने वाले हैं, बहुबुज, इससे related जो भी questions बन सकते हैं, वो सारे हम discuss करेंगे, और एक ही session में पूरा polygon chapter complete हो जाएगा, ठीक है, तो शुरू करते हैं, polygon होता क्या है, any closed figure having n number of straight lines is a polygon, कोई भी एक closed figure, जिसमें बहुत सारे straight lines को मिला के जो बना है, उसे हम polygon कहेंगे, जैसे कि, यह क्या है, A, B, C, D, यह क्या हो गया, एक polygon ह हो गया, इसमें कितनी sides हो गई, एक, दो, तीन, चार, और figure क्या हो गई, closed figure हो गई, इसी तरह से मैंने बना दिया triangle, यह क्या है, यह भी एक polygon है, क्योंकि एक closed figure है, और n number of straight lines है, तीन straight lines है, इसके अंदर, इसी तरह मैं यहां पे, ऐसे, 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 करके, ऐसे बना दू तो यह भी क्या हो जाएगा, एक polygon हो जाएगा, बहुग हो जाएगा, ठीक है, depending upon the number of sides, हम उसे अलग अलग नाम से बुलाते हैं, ठीक है, तो polygon क्या हो जाएगा, any closed figure having n number of straight lines, उसे हम कहेंगे polygon, अगर मैं आप से कहूं मैं यहां पे, एक circle बना दूं यहां पे, तो क्या यह polygon ह होगा, या नहीं होगा, ठीक है, कुछ लोग कहते हैं कि infinite number of sides को अगर जोड दिया रहे, तो यहां पर यह भी एक polygon बनता है, जिसमें sides infinite होते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है, यहां पर हम straight lines की बात कर रहे हैं, यहां पर straight lines नहीं है, तो it is not a polygon, ठीक है, इस चीज़ को धियान रहना एक होता है concave polygon, एक होता है regular polygon और एक होता है irregular polygon, depending upon the angles and sides, ठीक है, तो सबसे पहले हम convex polygon के बारे में बात करेंगे, कि convex polygon क्या होता है, convex polygon वो होता है, जिसका जो सबसे बड़ा interior angle होता है, जो maximum interior angle होता है, आपका polygon के अंदर, वो या तो बराबर हो, या फिर छोटा हो किस से 180 degree से ठीक है, आप यहाँ पे देखोगी convex polygon है, येवाला angle 180 degree से चोटा हो wa क्योंकि अगर आप इस line को state करतो तो यह 180 degree यहाँ पे कहीं बनेगा, तो 180 degree से चोटा हो गया, येवाला भी 180 degree से चोटा है, ये भी 180 degree से चोटा है, ये भी 180 degree से चोटा है, ठीक है, तो जो maximum interior angle होगा, वो आ आपका 180-degree यह 180-degree से छोटा होगा तो हम कहांगे जो हमारा polygon है वो क्या है? convex polygon है, ठीक है, भार की तरफ इसकी जो जितने भी आजिस होगे न सारी सारी भार की तरफ निकल रही होगी, अगर आप भार से देखोगे, आप यहाँ पे हो यहाँ से देखोगे तो भार की तरफ निकल रही होगी है इसलिए हमने सका Convex Polygon राइट जैसे आप Concave Convex Mirrors पढ़ते हो उसी तरह से होता है इसी तरह से आप यह वाली फिगर देखोगे एक ट्राइंगल है इसमें भी तीनों किया हैं एंगल 180 डिगरी से छोटे हैं तो इसका मतलब यह भी हो गया Convex Polygon के लिए आगे बढ़ते हैं फिर आता है हमारा Concave Polygon Concave मतलब गुफा जैसे इसी आपको दिखेगा मतलब जो आपका जो मैक्सिमम इंटीर एंगल होगा ठीक है जो सबसे बड़ा एंटीर एंगल होगा आपका वह आपका क्या होगा वह बड़ा होगा आपका किस से 180 डिगरी से के लिए तो हम कहेंगे Convex Concave Polygon जैसे कि आप देखोगी यह आपके पास Polygon है यहाँ पे गुफास यह आपको दिखेगी अगर आप बाहर से देखते हो इस यहाँ पे गुफास ही दिख रही है तो इसका मतब जो यह वाले एंगल है आपको 180 से जादा जाने वाला है तो यह वाले एंगल होगा आपका जो 180 से ज्यादा होगा इसका मतब यह क्या हो गया जैसे कि आप यह वाली फिगर देखोगे इसमें यह वाले एंगल हो गया 180 से ज्यादा यह वाले एंगल भी 180 से ज्यादा हो गया तो यह पॉलिगन का एक्जामपल है इसी तरह से अगर हम कोई और फिगर ड्रो करना चाहें तो कैसी भी हम फिगर बना सकते हैं ठीक है यह बन निमित तुरुभुज निमित बहुबुज इसमें क्या होता है आपके पास सभी साइड आपकी एकवल होने चीए और सभी एंगल भी आपके एकवल होने चीए तब हम कहेंगे एक पॉलिगन रैगुलर पोलिगन है जैसे कि हमारे पास यहां पे एक ट्रेंगल दे रखा है A, B and C नाम देता हूँ तो अगर एक रैगुलर पोलिगन है तो इसका मतलब क्या होना चीए A, B equals to B, C equals to C, A होना चीए और साथ यह साथ जो यह एंगल है एंगल A equals to angle B equals to angle C होना चीए ठीक है अगर यह कंडिशन दोनों कंडिशन सैटिस्फाइ करती है तब ही हम कहेंगे यह एक regular polygon है या फिर regular triangle है otherwise it is not तो अगर triangle के बात करें इस तरह के triangle को हम क्या कहते है एकुलेटरल triangle कहते है तो कोई भी अगर सभी sides equal हो जाएं और सभी angles equal हो जाएं interior angles तो हम कहेंगे वह regular polygon है जैसे कि अगर हम बात करें यह वाली figure है यह चारो angles क्या हो जाएंगे आपके equal हो जाए हैं और correlator का एक special type है जिसे हम square कहते हैं ठीक है तो वह हम अभी देखेंगे तो polygons आप देख सकते हैं regular polygon क्या होगा सारी sides equal होनी चाहिए और सारे interior angles भी equal होनी चाहिए तभी हम कहेंगे वह regular polygon है अब उसके बाद आता है आपका irregular polygon जो regular नहीं है जैसे कि आप इस वाली figure में दे इस वाली side के equal कर दी तो क्या एक regular polygon होगा नहीं यह regular polygon होगा because all angles are equal यह वाली पहली condition तो हमारी satisfy हो गई but अगर हम दूसरे condition की बात करें all sides are not equal ठीक है सारी sides equal नहीं है इसका मतलब यह regular polygon नहीं है यह regular polygon है ठीक है confused नहीं होना अगर हम इस strangle की बात करें यह आपको देखने में इस उसरे strangle दिख रहा है ठीक है तो यह भी एक regular polygon नहीं है क्योंकि यह वाली side और यह वाली side equal हो सकती है लेकिन यह वाली side इन से अलग हो गई तो side equal नहीं बन रही इसी तरह से अगर हम बात करें यह figure है आपके पास rhombus ठीक हम पढ़ेंगे rhombus क्या होता है इसमें क्या होता है चारों की चारों side क्या हो जाती है आपकी equal हो जाती है लेकिन जो यह चारों angle है यह जरूरी नहीं है equal हो ठीक है यह और यह equal हो गए यह वाला और यह वाला angle equal है लेकिन चारों के चारों angle equal नहीं है side equal है तो भी यह irregular polygon होगा अब इसके दो तीन एकजाम पर सोर देख लेते हैं जल्दी से regular polygon के एक होता है आपका skelling triangle ठीक है मैंने ऐसी triangle drew कर दिया a b and c ठीक है इसका angle मानलो यह हम मा लेते हैं 80 degree है तो यह वाला angle कितना होगा 70 degree होगा ठीक है अब इसमें तीनों के तीनों angles भी अलग हो गए तीनों sides भी अलग हो गई तो यह क्या हो जाएगा आपका irregular polygon हो जाएगा ठीक है बस हमें regular polygon की condition याद रखने है all sides must be equal all 80 angles must be equal बागकी सारे क्या हो जाएंगे आपके irregular polygon हो जाएंगे यह चीज़ के लिए रही तो 4 तरीगे हमने पढ़ें ठीक है concave, convex, regular and irregular के लिए रही चीज़ अच्छा अगर मैं इस triangle की बात करूं एक तो यह irregular polygon हो या ठीक है अगर आपसे पूचा जाए concave है convex है अभी हमने थोड़ी दिर पहले पढ़ा कि concave होगा या convex होगा चून convex polygon होगा क्योंकि सभी angles के 180 degree से कम है ठीक है चीज़े clear हो गई आगे बढ़ें ठीक है polygon को हम किस किस नाम से बलाते हैं अगर किसी polygon में 3 side है तो उसे हम कहेंगे triangle जैसे कि यह अगर किसी polygon में 4 side है तो उसे हम कहेंगे quadrilateral जैसे कि यह हो गया आपका या फिर हम square बना लें यह rectangle बना लें यह सारे के सारे क्या होंगे quadrilateral के type हो जाएंगे अगर किसी figure के अंदर आपके पास 5 sides है तो वह pentagon हो जाएगा six sides है तो hexagon seven side है तो heptagon हम बोलते हैं 8 sides है तो octagon no sides है तो nonagon और 10 sides है तो decagon ठीक है यह सारी sides होती है और यह polygon का नाम दिया जाता है बस इतने ही आपको नाम पता होने चाहिए basically हम जो पढ़ेंगे आगे तो एक तो triangle भोजा दिरूर यह quadrilateral पढ़ेंगे pentagon थोड़ा पढ़ेंगे पूरे geometric scores में hexagon पढ़ेंगे heptagon की कहीं भी जुरूत नहीं पढ़ेंगे और octagon थोड़ा बहुत पढ़ेंगे बाकी चीज़ें हमें नहीं पढ़नी नाम आपको पता होने चीज़ें ठीक है on the basis of sides हम बता देते हैं कि triangle है quadrilateral है pentagon है hexagon है ठीक है यह सारी चीज़ें रहती है चलें आगे अब हमारे पास क्या है यह hexagon एक figure है हमारे पास तो हम इसमें कुछ चीज़ें note करेंगे ठीक है hexagon में मैंने कहा कि क्या होगा hexagon के अंदर आपके पास यहां पे 6 sides होंगी एक दो तीन चार पांच छे ठीक है नाम दे देता हूँ मैं इन्हें A B C D E and F ठीक है 6 sides होंगी अगर मैं interior angles की बात करूँ interior angles कितने होंगे यह होंगे एक दो तीन चार पांच और छे ठीक है तो यह भी कितने हो जाएंगे 6 तो हम कह सकते हैं कि अगर हम किसी भी polygon की बात करें number of interior angles किसके बराबर हो जाएंगे number of interior angles आपके हमेशा बराबर रहेंगे number of sides के कोई दिक्कत यहां पे नहीं ठीक है यहां प तो आप देखोगे एक, दो, तीन interior angles और sides कितने होगे एक, दो और तीन ठीक है तो number of interior angles will always be equal to number of sides अगर हम बात करें यहां पर number of exterior angles की तो number of exterior angles के अंदर कितने होगे आपको यह बताना है, चलो हम देखते हैं, देखो, सबसे पहले हमें यह पता होना ची, exterior angle कौन सा होता है, exterior angle वो एंगल होता है, जो आपका interior angle के साथ क्या बनाता है, एक linear pair बनाता है, तो अगर हम बात करें यहां पे, इस vertex को ले ले लेते हैं, अगर मैं इस line को भी extend करदूं, तो यह भी तो आपका exterior angle निकल आएगा, ठीक है, तो एक exterior angle यह हो जाएगा, तो एक vertex के ऊपर आपके पास दो exterior angle होगे, ठेक है, तो हमने यहां पे देखा number of interior angles के बराबर थे, number of sides के बराबर थे, और यहां पे एक웠बंड रे, हमें दो exterior angle निक कर देंगे तो हमारे पास क्या जागा number of exterior angles ठीक है इस चीज़ आपको ध्यान रहे हैं जब भी आप से number of exterior angles पूछे तो इंटीर एंगल के कितने हो जाएंगे डबल हो जाएंगे ठीक है अगर साइड की बात करें तो number of interior angles number of sides के ब्राबर हैं तो sides into 2 भी हम इसे लिख सकते है number of sides into 2 कोई दिक्कत नई ठीक है उसके बाद अगर हम बात करें यहां पर number of vertex भी तो number of sides के ब्राबर हो जाएंगी तो number of vertex into 2 भी लिख सकते हैं ठीक है number of exterior angles क्या हो जाएंगे इन सब के double हो जाएंगे ठीक है छोटा सा concept समझाया कोई दिक्कत यहां पर नई ऐसे ही ट्राइंगल है जो आपने भी figure देखी थी ट्राइंगल की बात करें तीन interior angles हो जाएंगे तीन vertex हो जाएंगी तीन interior angles तीन vertex sides भी कितने तीन अगर हम बात करें यहां पर इसके exterior angles की especially done the three into two, है आपके ऊपके पास 6 कैसे एक तो अगर हम इस वाले अंगल की बात करते हैं एक तो يह वाला आंगल आपके exterior angle होगा 1 यह वाले एंगल exterior angle होगा 2 ठीक है यह ब heckには निकालना है तो यहां पे 2 धो दो लाइनों से मिलकियर इस वाली रायन को एक्सेड्य करड़ोगा तो यह आ गया एक कक्छा इंगल आपके पास कि और अगर दूसरी लाइन है इसे एक्टेंड कर लोगे तो यह वाला आपके पास आगया टो यह दो एक्सेड्य और यह दोना एक्स्टीर एंगल क्या होंगे आपस में एक्वल होंगे ठीक है यह चीज भी किलियर हो गई ठीक है यह छोटे-छोटे से concept है इसमें कुछ नहीं है समझने वाला आपकी किलियर हो गए होंगे फिर अब हम फॉर्मूलाज देखेंगे फिर कोश्टे करेंगे तब सारी चीज़ा एपलाई होंगी ठीक है एक कुछ फॉर्मूलाज है जो मैं करके अभी पढ़ने वाले हैं सबसे पहले सबसे पहले फॉर्मूले से sum of an interior angle and an exterior angle on the same vertex is 180 degree ठीक है अभी हमने क्या पढ़ा एक triangle है यह इसका interior angle होगा तो से मान लिए हमने यह theta अगर मैं इस line को extend कर दूँ तो यह हमारे पास क्या हो जाएगा यह exterior angle हो जाएगा ठीक है इसे हम मान लेते हैं alpha तो theta plus alpha क्या हो जाएगा यह आपका 180 degree हो जाएगा यह अगली प्रोपर्टी है कि अगर एक vertex पे sum कर लेते हैं interior exterior angle का तो इतना आ जाएगा आपका 180 degree आ जाएगा इसी तरसे अगर अगर हम इसमें sum of all exterior angles की बात कर रहे हैं तो हम एक vertex पे क्या करेंगे सिर्फ एक ही exterior angle को count करेंगे मतलब यह है आपका तो यह वाला exterior angle हो जाएगा हमारा इसे मैं extend कर देता हूँ यहाँ पर तो यह वाला आपका exterior angle हो जाएगा जब sum of exterior angles कहा जाए तो इसका मतलब हम सिर्फ एक exterior angle को count करेंगे लेकिन अगर number of exterior angles की बात की जाए तो number of exterior angles की बात की जाए तो हम एक vertex पे दो exterior angle को count करते हैं ठीक है इस चीज का धियान रखना एक्जाम में यहाँ पर confusion नहीं होनी चीए यह थोड़ आसा आपको समझना बढ़ेगा कि sum of exterior angles की बात करें तो हर vertex पे सिर्फ एक क count किया जाएगा ठीक है और अगर number of फूचे जाए तो एक vertex पर दो exterior angle बनेगे clear हो की चीज और एक चीज और धियान रखो आप यहाँ पे जब भी आप करो ना इस तरह के question तो एक ही side लेना जैसे कि हमने देखा पहले मैंने यह वाली जो line है इसे extend करके यह वाला exterior angle बनाया उस एक चीज निकाले ठीक है उसी तरह से अगर आप क्या करते हो हमने भी clockwise कर आता आप इसे antic clockwise भी कर सकते हो आप पहले यह वाला कर देते फिर यह वाला कर देते और फिर यह वाला extend कर देते तब भी आपके पास क्या जाते exterior angles आ जाते ठीक है यह तो clockwise move कर लो या फिर antic clockwise थोड़ या antic clockwise किसी भी तरह से आप move कर सकते हो clear आगे भड़ते हैं अगली प्रोपर्टी पे हमारी number of sites in a regular polygon वो किसके ब्राबर होती है n equals to 360 by each interior angle अचाए यहाँ पे इस प्रोपर्टी में हमारी एक चीज़ छूड़ गई थी sum of all the exterior angles of a polygon is 360 degree ठीक है जितने भी exterior angles होंगे एक polygon के इन सब का sum क्या होगा 360 degree होगा जैसे कि यह A है यह B है और यह C है A प्लस B प्लस C क्या होगा 360 degree हो जाएगा ठीक है कोई भी एक मैं normal triangle ले लेता हूँ उससे समझाता हूँ ठीक है derivation में में नहीं जाना ठीक है अगर मैं मान तो यह 30 degree है इसे 50 मान लेते हैं तो यह वाला कितना हो जाएगा यह वाला आपका कितना हो जाएगा यह वाला आपका 100 degree हो जाएगा ठीक है अगर यह 30 degree है तो यह वाला angle कितना हो जाएगा 150 हो जाएगा ठीक है पहले हमने यह line extend करी तो अब यह करेंगे ठीक है यह 150 हो गया त आपके पास 280 प्लस 80, 360 डिग्री, तो sum of all the exterior angles, वो कितना होता है, 360 डिग्री ही होता है, अभी हमने ये triangle के case से समझा, अभी मैं आपको ये किसी और case से भी समझा देता हूँ, कोई सी भी आप figure लोगे, हर एक figure में ये चीज आपके apply हो जाएगे, अब हम यहाँ पर क्या ले लेत हो गए, square के, अगर मैं line को extend करना, start करूँ पहले, ये वाली line extend करी तो ये exterior angle भी कितना 90, ये वाला exterior angle extend करा, ये भी 90, ठीक है, अब ये वाली line extend करी तो ये भी 90, और ये वाली line extend करी तो ये भी 90, चारों का sum कितना होगे, exterior angle का 360 डिग्री, clear होगे, एक vertex पर एकी angle लेंगे, 360 ड degree होते हैं, ठीक है, ये हम अभी थोड़ी दिर में पढ़ेंगे, अगर regular hexagon हैं आपका तो, 120, 120, 120, 120, ये interior angle से अगर हम exterior angle की बात करें, तो आपको पता है, interior angle plus exterior angle 180 degree बनता है, तो सभी vertex पर जो आपका exterior angle बनेगा, यहाँ पर same ही जा रहा है, तो सब पर क्या बनेगा, 60, 60 degree का ब sum of all interior angles in a polygon is n-2 into 180 degree, ठीक है, कोई भी एक polygon आपको दे दिया जाए, say, यहाँ पर मैं एक triangle बनाता हूँ, ठीक है, यहाँ पर n क्या है, n है आपका number of sides, या फिर number of interior angles, कुछ भी आप मान सकते हो, ठीक है, अगर हम से पूछा जाए, एक polygon है, उसके sum of interior angles क्या होगे, तो वो होगा आपका n-2 into 180 degree, जैसे कि आप देखोगे, यहाँ पर n की value कितनी है, n की value 3 है, triangle में, तो 3-2 into 180 degree, तो यह हो जाएगा, आपके पास 1 into 180 degree, और यह आजाएगा 180 degree, तो इसका, इसका, जमा इसका, a plus b plus c, कि कितना हो जाएगा, 180 degree हो जाएगा, ठीक है, कोई भी आपके पास एक polygon है उसकी side से कर आपको बता है, तो आप sum of all interior angles इंकाल सकते हो, जैसे कि मैं यहाँ पर बना देता हूँ, यह एक pentagon मैंने बनाया, ठीक है, a, b, c, d, and e, इसके अंदर 5 interior angles होंगे, ठीक है, उन सब का sum आपसे पूछा जाए, तो a plus b plus c, plus d plus e क्या हो जाएगा, यह हो जाएगा, साइड है, तो n equals to 5 हो जाएगा, ठीक है, तो यह 5 into 2 into 180 degree, ठीक है, यह आपके पास हो जाएगा, 3 into 180 degree, ठीक है, यह आपके पास हो जाएगा, 540, ठीक है, अब यहाँ पर 18 का table आप याद रख ले न, अगर याद नहीं है, तो थोड़ा टाइम लगेगा, 18 का table याद कूगा, तो अगर no sides वाला आगे, तो आप असानी से कर पाओगे, 18 into 7 करना होगा, वह आप एक दम से, ठीक है, तो इसी तरह से आप यह चीज़ याद रखो, sum of all interior angles in a polygon is, and minus 2 into 180 degree, ठीक है, आगे बात करते हैं, जो हमारी चोथी property है, each interior angle कैसे निकाले, अगर आपको एक regular polygon दे रखा है regular polygon में ने कहा, all side sql, all angle sql, ठीक है, तो अगर हम regular polygon की बात करें, उसके अगर आपको each interior angle की value बतानी हो, तो आप directly formula से निकाल सकते हो, ठीक है, जैसे कि अगर मैं draw कर देता हूँ, यहाँ पे, ठीक, एक मैंने हाँ पे draw कर दी figure, ठीक, एक square मैंने हाँ पे draw कर रहा हूँ, आपको बताना है, each interior angle कितना होगा, तो सबसे पहले भी मैंने आपको बताया, कि जो sum of all interior angles जो होगा, वो आपका क्या होगा, sum of all interior angles वो हो जाएगा, आपका यहाँ पे, n-2 into 180 degree, n की बात करें, तो 4 sides से सकेंदर, 4 minus 2 into 180 degree, तो यह हो जागा 2 into 180 degree, मतलब 360 degree, सभी interior angles का sum हमें मिल गया, 360 degree, आप से पूछा गया, each interior angle की value क्या होगी, regular polygon के अगर हम बात करें, मैंने कहा आप से, कि सभी side sequel होती है, सभी angle sequel होती है, तो यह वाल एंगल, यह वाल एंगल, यह वाल एंगल, और यह वाल एंगल, a, b, c, and d, ठीक है, चारों equal हो जाएंगे, तो चारों को a, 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 and a लिख सकते हैं, ठीक है, इन चारों का sum आपको 360 degree रखा है, n-2 into 180 degree, ठीक है, यह आपका हो गया total number of sum of all the interior angles, और उसमें आपने n number of interior angles है, n से divide कर दिया, तो यह formula बन गया, आपका, each interior angle की value यहां से आपको निकल जाएगी, ठीक है, इसे याद रखना है आपको, ठीक है, याद नहीं होता, तो आपको sum पता चल गया, divided by and कर दोगे, each interior angle निकल जाएगा, ठीक है, जब हम questions करेंगे, तो इस चीज़ का use होने वाला है, ठीक है, यह ब एक irregular polygon है हमारे पास, बना देता हूँ ऐसे ही, यह और यह कुछ इस तरह का polygon है, quadlateral मैंने बना दिया, तो यह angle A होगा, यह angle B होगा, यह angle C होगा, यह angle D होगा, क्या यह चारों के चारों angle equal हैं हापे नहीं, irregular में सारे angles different हो सकते हैं, ठीक है, हमें नहीं पता इनके बीच में relation क्या है, ठीक है, अगर हम बात करें, A plus B plus C plus D की, तो क्या हमें इन चारों का मान पता है, हम विल्गूल पता है, हमने अभी formula पढ़ा था, कि sum of all interior angles equals to N minus 2 into 180 degree, sides कितनी है 4, तो 4 minus 2 into 180 degree, इन चारों का sum तो हमें पता चलगा, यह क्या आजाएगा, आपके पास 360 degree, लेकिन अगर आप से individually पूछी जाए कि A की value क्या होगी, D की value क्या होगी, B की value क्या होगी, या C की value क्या होगी, क्या हम बता सकते हैं, नहीं बता सकते हैं, ठीक है, क्योंकि हमें इनके बीच में relation नहीं पता, कब हम बता सकते हैं, अगर हमें क्या पता हो, हमें ratio पता हो, से अगर मैं आपक कि बात करेंगे टोटल हो गया आपकर 10 ratio 10 ratio की value 360 डिगरी तो 1 ratio की value 36 डिगरी उसके बाद हम A, B, C and D की value निकाल सकते हैं A की value हो जाएगी आपके 36 degree, B की value हो जाएगी 72, C की value हो जाएगी आपके पास यहाँ पर 108 degree और 4 की value हो जाएगी 4 इंटू 36, 144 डिगरी तो इस तरह से तो हम निकाल सकते हैं लेकिन हमें ratio पता होना चीए या फिर अगर आपको A, B और C की value पता है आपसे D की value पूछेगी तो आप निकाल सकते हो तो इनके बीच में कुछ ना कुछ relation होगा तभी आप irregular polygon की case में value निकाल पाओगी ठीक है अगर हम regular polygon की बात करें है regular polygon के लिए चारो एंगल सिक्पल हो जाते हैं तो directly हमारे पास formula है हम directly formula put करेंगे अपना each interior angle क्या हो जाएगा वो हो जाएगा आपका n-2 into 180 degree divided by n ठीक है तो य एक आपको regular polygon दिया जाता है ठीक है hexagon मना देता हूं जिससे कि हम अलग cases use कर लें ठीक है हमने यहाँ पर बनाया एक hexagon ठीक है आपसे पूछ लिया जाएं हाँ पे exterior angle सभी exterior angle कितने कितने degree के होंगे ठीक है तो अगर हम बात करें यहाँ पर hexagon में sides कितनी होती है 6 sides होती है 1 2 3 4 5 & 6 हमें पता है sum of all the interior sum of all the exterior angles हमेशा कितना होता है 360 degree होता है figure कोई सी भी हो polygon कोई सा भी हो हमेशा sum of exterior angles कितना होता है आपका 360 degree होता है अगर आपको बताना है each exterior angle की value कितनी होगी तो regular polygon में interior angle की सभी interior angle equal होते है और सभी exterior angle भी equal होते है तो यह वाला एंगल भी alpha हो जाएगा आपका ठीक है यह वाला एंगल भी alpha a यह वाला एंगल भी a यह वाला एंगल भी a और यह वाला एंगल भी a सारे के सारे angle a हो जाएगे तो 6a आपका 63 degree के होगे आपका 60 degree का in case of x अगर हम फोर्मले की टम्स में बात करें तो हमें पता है सम कितना होगा सम सभी एंगल का कितना हो जाएगा 360 डिगरी हो जाएगा ठीक है और अगर हमें इच निकालना है तो हमारे पास n number of sides हैं अगर मैं n से डिवाइड कर दूँ 360 को तो हमारे पास value आ जाएगी each exterior angle ठीक है each exterior angle की value कितनी हो जाएगी हमारे पास यह हो जाएगा आपके पास 360 by n ठीक है इसी तरह से यहाँ पे अभी हमने एक्सागन देखा अगर आपके पास क्या होता यहाँ पे अगर आपके पास octagon होता octagon में कितनी side होती है octagon में 8 side होती है अगर आपको regular octagon दिया जाता है और आपसे पूछा जाता है कि regular octagon का each exterior angle बता दो तो आपको होगे each exterior angle कितना हो जाएगा यह हो जाएगा 360 by 8 और आपका इस question खतम ठीक है यह आजाएगा 45 degree clear हो गई यह जीज इस तरह कितना हम directly निकाल सकते हैं या फिर आपको question में क्या दे दिया जाता है आपको दे दिया जाता है each exterior angle is 45 degree और regular octagon sorry आपको question इस तरह से frame किया जा सकता है कि अगर एक figure है ठीक एक regular polygon है जिसका exterior angle जो है आपका वो दे रखा है आपको यहाँ पे 45 degree आपको बताना है उसके अंदर number of sides कितनी होंगी या फिर वो कौनसी figure बनेगी तो अगर हम बात करें अगर एक exterior angle 45 degree का है तो number of sides कितनी हो जाएगी यह हो जाएगी आपकी 360 divided by 45 degree जो हमारा angle है ठ number of sides को उपर लेगे तो n की value आप directly यहाँ से निकाल पाओगे यहाँ से आप काट होगे यह जाएगा 8 times तो आपको होगे number of sides कितनी हो जाएगी 8 हो जाएगी इसका मत्तब क्या होगा यह regular octagon बनने वाला है ठीक है इस तरह से question button किया जा सकता है अगर हम बात करें यहाँ पे हम हमने example लिया था अगर यह regular ना होके irregular हो जाता तो यहाँ पर आप देखते ही यह होता यह क्या हो जाता B यह हो जाता C यह हो जाता D यह हो जाता E और यह हो जाता F क्योंकि सारे के सारे rectangle अलग लग हो सकते है या फिर उनके बीच में कुछ relation हो सकता है ठीक है अगर हमें कोई relation नहीं दे रखा तो इस सारे के सारे हम अलग मान लेंगे तो सम तो हो गया 360 डिगरी यह हो गया आपका A plus B plus C plus D plus E plus F हम कैसे निकालेंगे individually A, B, C, D, E and F की value क्योंकि हमारे पास 6 variable है और equation A की दे रखा है तो इस question का answer हुआ अगर regular polygon नहीं है regular polygon है तो cannot be determined ठीक है हम नहीं निकाल सकते हैं अगर आपको इनके बीच में कोई relation दे रखा है से A, B, C, D, E and F के बीच में ratio आपको दे रखा है से ये 1 ratio, 2 ratio, 3 ratio, 4 ratio, 6 ratio, 10 इस तरह से दे रखा है तो आप निकाल सकते हो एक पर्टिकुलर सीच की value तो मतलब 6 variables हैं तो आपको यहाँ पर 6 equation चीए तब भी जाके आप सभी variables की value निकाल सकते हो ठीक है अफिर ratio दे रखा हो सकत अगरी number 6 होगी है, ठीक है हमें बताना है एक polygon के अंतर diagonals क्या होते हैं, ठीक है तो मैं सबसे पहले आपको छोटे से example से समझाता हूँ कि diagonal होता क्या है, एक हमने leaf figure square, आप सभी लोग वह पता है, एक diagonal तो इसका ये बनेगा, ठीक है दूसरे पहन से करता हूँ, एक diagonal तो आप इसका ये बनेगा और दूसरे diagonal इसका बनेगा ये, कोई दिक्कत यहां तक नहीं, तो number of diagonals इसके अंदर कितने हो गए, 1 और ये हो गया 2, ठीक है, अगर मैं यहाँ पे figure ले लेता हूँ, triangle, तो क्या इसके अंदर एक भी diagonal बनना possible है, तो आप कहोँगे नहीं, diagonal बनाएंगे कि diagonal बनी नहीं रहा इसमें कोई भी, इसके बाद मैं figure लेता हूँ, आपके सामने यहाँ पे hexagon, अगर मैं कहूँँ, आप इसके diagonal ड्रो करो, तो diagonal कैसे कैसे बनेगे, diagonal जब भी हम बनाते हैं, हम क्या करते हैं, एक vertex पकड़ी, एक vertex को छोड़ दिया, और उस से अगली vertex को करते हैं, ठीक है, यहाँ पे भी हमने क्या करा था, यहाँ से start करा, इसमें कोई भी यह वाली vertex को छोड़ा, यह वाली vertex को कर ली, फिर हमने क्या करा, यहाँ से start करा, यह वाली vertex को छोड़ा, यह वाली vertex कर ली, तो एक यह बन गया, और एक यह बन गया, ऐसे ही यहाँ पे hexagon क अगर हमें डाइगनल करने को कहा जाए तो डाइगनल कौन कौन से बनेगा, यहां से स्टार्ट करते हैं, नाम देता हूँ A, B, C, D, E and F, ठीक है, A से स्टार्ट करा, यह वाली वर्टेक्स छोड़ी, एक डाइगनल तो आपका बन गया यह, कोई दिक्कत यहां पर नहीं, ठीक से हम जोइन करेंगे, तो हमारे डाइगनल से बनते चले जाएंगे, तो अगर A पॉइंट से देखें, तो तीन डाइगनल हमारे पास यह बन गए, B पॉइंट से अगर हम स्टार्ट करेंगे, तो यह C वाली वर्टेक्स छोड़ी, हमने B को से जोइन कर दिया, D को, B से जोइन कर दिया, यहां से यहां जोइन कर दिया, तो बने आपके पास दो, यह वाला पहले अल्रेडी ले चुके हो, ठीक है, तो यह हो गया दो, उसके बाद D की बात करें हम, ठीक है, D से करेंगे, तो यह वाली वर्टेक्स को छोड़ेंगे, D से इसको इससे जोइन करेंग एक वर्टेक्स छोड़ी एक को इससे जोइन करना है तो यह पहले से हो रखा है एक को इससे जोइन करना है यह भी हो रखा है तो हम बेसिकली अपने maximum पे पहुँच गए जो यह hexagon figure है इसके अंदर number of maximum diagnosis कितने बना सकते हैं 3 plus 3 plus 2 plus 1 that is 9 ठीक है maximum number of possible diagnosis in a hexagon is 9 या फिर अगर हम करें hexagon कोई भी irregular figure है जिसके अंदर 6 sides हैं उसके अंदर maximum diagnosis कितने बन सकते हैं 9 बन सकते हैं clear होगी अभी यह तो basic approach हो गया exam में ऐसे हम diagnosis जो तो करेंगे नहीं उसके लिए हम क्या करेंगे उसके लिए हम एक formula पढ़ेंगे और उससे ही हम कर लेंगे ठीक है तो मैं इसे रब कर देता हूँ ठीक है एक figure बना लेते हैं यहां से कुछ भी ऐसी खतरनाक सी एक figure जो समझने में हमारे असानी रहे ठीक है हमने यह figure बनाई हमें बताना है इसके अंदर number of maximum कितने possible है ठीक है तो हम कर क्या रहे थे हम basically क्या कर रहे थे एक vertex को चोड़के दूसरी vertex से join कर रहे थे तो अगर हम इस vertex को पकड़ें तो यह सभी vertex क्या मल रही है सबसे जाके join करेगी और यह हमें number of diagnosis देगी इस तरह हम आगे move कर रहे है तो जब हम permutation and combination बढ़ते हैं जो कि आपके स्सी सीजल का कोर्स नहीं है तो हमें एक time पे एक डाइगनल बनाने के लिए कितनी vertex चीए है two vertex चीए clear एक time पे डाइगनल बनाने के लिए हमें दो vertex चीए तभी एक डाइगनल possible है ठीक है vertex को join करेंगे कोई दिक्कत यहां पर नहीं तो इससे हम यह join करेंगे यह join करेंगे सारे join करेंगे ऐसे ही कर चलता रहेगा total number of vertex कितने पास कितनी है हमारे पास n vertex है तो n में से हमेशा हर बार हमें दो चीए combination two का चीए तो यह nc2 हो जाएगा ठीक है number of vertex हमारी nc2 आ जाएंगी कोई दिक्कत यहां पर नहीं अब इसमें दिक्कत क्या है इस formula के अंदर nc2 के अंदर दिक्कत क्या है कि जब यह vertex लेगा तो यह और यह वाला case भी ले लेगा यह वाली vertex को इस वाली vertex से हटानी पड़ेंगी तो यह है कितनी है हमारे पास n number of sides है तो हम अगर इसमें से n को subtract कर दें तो हमारे पास क्या आ जाएगा यह number of dynos आ जाएगा कोई दिक्कत यहां तक नहीं ठीक है nc2 को अगर हम expand करेंगी यह होता है आपका n factorial divided by 2 factorial n minus 2 factorial minus है ठीक है तो n factorial को हम expand कर लेते हैं तो यह हो जागा n into n minus 1 into n minus 2 factorial divided by 2 factorial 2 factorial तो 2 ही होता है into n minus 2 factorial in minus n तो n minus 2 factorial से n minus 2 factorial गया ठीक है यहां पर n common ले लिया तो आपके पास आएगा n minus 1 by 2 minus n ठीक है यह sorry 1 यह हो जाएगा आपके पास n into n minus 3 divided by 2 ठीक है तो number of diagonals अगर आपसे पूछा जाए किसी भी एक regular polygon में या किसी भी polygon में irregular हो तब भी चलेगा तो number of diagonals इतने होते हैं ठीक है यह formula आपको एक आदा question आ गया है means में सो में से या फिर प्री में एक आदा question देखने को मिला वो भी बहुत सिंपल होता है तो इतना जाद permutation and combination आपको एससी एक्जाम के लिए तो पढ़ने की जूरत नहीं है ठीक है आगे भढ़ते हैं अगर हम parameter की बात करें एक polygon आपको दे रखा है ठीक है अगर हम इसके parameter की बात करें तो parameter क्या होता है परिमाप क्या होता है इन सभी sides का योग इन सभी sides को हम क्या कर देते हैं add कर देते हैं तो यहाँ पर हमारे पास n number of sides है हर एक side की length s दे रखी है तो parameter क्या हो जाएगा parameter हो जाएगा n into s कोई दिक्कत यहाँ पर नहीं question खत जैसे की हमारे पास क्या है यह hexagon है अगर हमसे इसका area पूछा जाए तो हम इसका area कैसे निकालेंगी इसमें हमें क्या करना होता है कि सबसे पहले आप इस figure का एक center होगा ठीक है जो भी regular figure होगी उस figure का एक circum center होगा ठीक है मतलब उस center से हर एक regular figure पर हम circle इस तरीके से draw कर सकते हैं यह चीज के लिए है अगर ऐसा है तो center से सभी vertices का distance भी बराबर होगा ठीक है circle में यही होता है ना जो center point होता है इससे कहीं भी आप मुनाओगे सारा क्या होता है radius होता है कोई दिक्कत यहां पर नहीं ठीक है तो हमने क्या करा यह center हो गया इसका यहां से अगर मैं यह जोइन कर दूं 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 क्या यह सारा एक पर होगा यह नहीं होगा ठीक है यह सारी चीजे क्या हो जाएंगे आपकी radius, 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 कोई दिक्कत यहां पे नहीं अब यह side जा रही है आपकी अगर मैं इस angle की बात करूँ यह वाला angle theta इसे अगर मैंने theta माना तो इसकी value कितनी होगी अब यह point पर आप देखोगे यह पूरा angle कितना है यह पूरा angle कितना है यह पूरा angle 360 degree है या नहीं है यह पूरा angle 360 degree है यह angle कितने बनने वाले है जितनी number of sides होगी एक दो तीन चार पांच और छे तो छे angle बनेंगे यहाँ पर आपके ठीक है और सारी side equal है तो इसके side में जो सामने projected angle होगा यह भी क्या होगा theta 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 and theta कोई दिक्कत यहाँ पर नहीं तो हम कहेंगे यहाँ पर कितनी side से हमारे पास 6 theta यह किसके बराबर हो जाएगा 360 degree के बराबर 60 degree कोई दिक्कत यहाँ पर नहीं अगर यह हम hexagon कर रहे हैं तो यह ऐसा हो जाएगा और hexagon की जगा यहाँ पर कोई और figure होती तो n theta equals to 360 degree होता या नहीं होता ठीक है आपके पास n sides है ठीक है n sides है आपके पास तो n angles बनेंगे बीच में और n theta किसके बराबर हो जाएगा 360 degree के बर n कोई दिक्कत यहां तक नहीं ठीक है आगे बढ़ते हैं अब हम यह कुछ चीज़े हटा देते हैं अच्छा area की बगर हम बात करें ठीक है यह वाली side equal यह वाली side इसके equal हो जाएगी radius हो गया और यह भी regular point figure में सारे की सारी side sss है तो इस सारे triangle आपस में congruent नहीं हो जाएगे तो मतलब अगर इस figure का area 1 है तो इसका भी area 1 हो जाएगा इसका भी area 1 हो जाएगा इसका भी area 1 हो जाएगा इसका भी 1 इसका भी 1 इसका भी 1 तो यह सारा area भी क्या हो जाएगा यह सारे area equal हो जाएगे कोई दिक्कत यहां पे नहीं यह चीज़ समझाई तो अगर मैं जो यह triangle है मैं नाम देता हूँ यहाँ पे A, B and C ठेके इस triangle को re-draw कर देता हूँ यहाँ पे मैं यह आपके पास S है यह मैंने radius मान लिया ठेके यह आपका center point है यह theta है, theta की हमने बात करी theta क्या होगा? 360 by N हो जाएगा अगर यह hexagon था तो यहाँ पे 6 triangle बन रहे थे जो area होगा hexagon का 6 के 6 triangle equal हो गए तो यह 6 into area of particular triangle area of triangle हो जाएगा यह नहीं हो जाएगा 6 into area of triangle हो जाएगा यह नहीं हो जाएगा हो जाएगा, क्योंकि सारे के सारी area बराबर है तो 6 into area of triangle हो जाएगा अगर मैं बात करूँ area of polygon की कोई और polygon होता है यहाँ पे number of sides में 6 नहीं होती number of side variable होती तो n sides होती तो n into area of triangle हो जाएगा या नहीं हो जाएगा क्योंकि कोई भी figure ले लो अगर मैं यहाँ पर hexagon की जगा क्या बना दू square बना दू इसमें यहाँ पर जो center होगा आपको पता है इसमें तो वही होता है डाइगनल जहाँ पर polygon का यह चीज समझाई अगर मैं क्या करूँ जो यह एक triangle बन रहा है हमारे पास यहाँ पे इस triangle का area निकाल लूँ अगर मैं इस triangle का area निकाल लूँ तो मैं बता सकता हूँ पूरे polygon का area कितना होगा क्योंकि मैं उसे n से multiply गर दूँगा जितनी भी sides होंगे कोई दिक्कात यहाँ पे नहीं अब area of triangle क्या होता है ठीक है area of triangle होता है आपका यहाँ से perpendicular मैंने डाला sorry अगर मैं इस point से यहाँ डाल देता हूँ perpendicular ठीक है यहाँ पे मैंने डाला perpendicular तो यह 90 degree होगा area of triangle क्या होता है area of triangle होता है half into base into height बच्वन से हमने पड़ा है ठीक है अगर मैं बात करूं यहाँ पी इस उसे triangle बन रहा है तो यह वाली side इस वाली side के equal होगी यह नहीं होगी यह वाली side इस वाली side के equal यह वाली side पता है s ठीक है और यह वाला angle पता है हमें 360 by n तो यह छोटे वाला angle जो होगा यह कितना हो जाएगा 360 by n by 2 हो जाएगा इसका आधा हो जाएगा तो into 2 into n हो जाएगा तो यह हो जाएगा तो od की length कितनी हो जाएगी od की length हो जाएगी आपके पास यहां पे s by 2 into cot और जो यह वाला angle है theta that is 180 by n यह हो जाएगा ठीक है मैंने trigonometric में आपको पढ़ाया था किस तरह से mapping करते हैं ठीक है तो od की length आगई आपके पास s by 2 cot 180 by n अब area of triangle की बात करें हम अब हमारा derivation पूरी हो to height तो half into base की बात करें तो यह पूरी side है हमारे पास s और height की बात करें यह वाली height इस की value कितनी है हमारे पास s by 2 into cot 180 by n कोई दिक्कत यहां पे नहीं कोई भी दिक्कत यहां पे नहीं है ठीक है कि हमारे पास area of triangle आ गया अगर मैं area of triangle में क्या multiply कर दूं n को multiply कर दूं number of sides को multiply कर दूं यहां पर भी multiply कर दिया तो यह आपके पास क्या बन गया यह आपके पास बन गया यहां पर area of polygon तो area of polygon का formula क्या आ गया हमारे पास यहां पर multiply कर देते हैं n s square by 4 cot 180 by n ठीक है अगर आपको किसी भी polygon की regular polygon अगर आपको दे रखा है उसकी number of sides और value of side दे रखी है तो आप उसका area निकाल सकते हो directly इस formula से ठीक है यह formula का share derivation आपको मिले ना मिले कहीं यह मैंने इसलिए करा दे जिससे कि आप याद करने में आसानी रहे ठीक है derivation करने मतलब भी है कि आपको यह ना लगी कि यह कहां से आगया क्योंकि इसमें जो code 180 by n वाला factor यह याद नहीं रहता और जो हमने यहां पर basic सीखे है यह बहुत सारा use होने वाला geometry में ऐसा नहीं कि आपको हैं पर यूज होगा जब हम geometric questions करेंगे आपको यह चीज समझ आगे तो यह आप आगे भी यूज करोगे ठीक है इसी तरह से आप देखो के यहां पर एक चीज और हम देख लेते हैं साथ के साथ यहां पर करी रहे हैं तो एक figure थी एक regular polygon जैसे हमने भी hexagon बनाया था तो दुबारे वैसे ही ड्रो कर लेता हूँ इसके अंदर हमने क्या करा था यहां पे एक सेंटर था मैंने कहा सेंटर से आप हमेशा एक उपर की साइड यहां पे एक circle बना सकते हो ठीक है यह उपर की साइड बना सकते हो ऐसे ही आप एक circle अंदर की साइड भी बना सकते हो कोई दिक्त यहां पे नहीं आप से कहीं बार क्या पूछले जाता है इसे हम जो अंदर वाली साइड है इसे हम कहते हैं in radius और जो यह बड़े वाला जो side है इसे कहते हैं हम ठीक है, radius of circumcenter ठीक है, तो आपसे कहीं बार r ratio r भी पूछ लिया जाता है r ratio r आपसे कभी-कभी पूछ लिया जाता है तो आपको अगर कोई भी एक regular figure दे रखे है उसमें r ratio r का directly आप formula बना सकते हो कैसे, ठीक है, अगर आपको यहाँ पर side कितनी दे रखी है s दे रखी है, यहाँ पर angle दे रखा है आपको, ठीक है, n number of sides है इसके अंदर, तो यह हो जागा आपका 180 by n यह हमने पढ़ा था, यह वाली side कितनी आई थी है आपकी यह वाली side आई थी है आपकी s caught, s by 2 caught, 180 by n अगर मैं यह वाली side की बात करूँ, यह वाली side आपकी हो जाएगी इस triangle की बात करूँ, मैं a, b, and c ठीक है, यहाँ पर यह 180 by n एंगल है यह हो गया, आपका s by 2 caught, 180 by n और यह हो जाएगा आपका s by 2, Cossack 180 by n अगर आप ध्यान से देखो, जो यह वाली side है आपकी यह तो आपका हो गया, क्या, small r के बराबर ठीक है, जो आपका क्या है in radius है, यह उसके बराबर हो जाएगा और यह आपका हो जाएगा radius of figure ठीक है, जो पूरा पूरा भार हमने जो circle बनाया है यह उसके radius के बराबर हो जाएगा तो यह आपके पास r की value आगई इतनी और small r की value आगई इतनी इन दोनों को आपस में divide कर दो गया आप तो r by r कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा आपके पास Cossack 180 by n divided by cot 180 by n ठीक है इसे आप फर्दर खूलना चाहों तो one by sign यह हो जाएगा आपके पास one by sign 180 by n और cot की बात करें गर हम यह हो जाएगा आपके पास one by cos 180 by n into में sin 180 by n ठीक है, sin 180 by n sin 180 by n आपका आपस में कड़ जाएगा आपके पास बचेगा one by cos 180 by n यह जिसे हम जिकते हैं Sack 180 by n ठीक है, तो यह relation आपको याद रखना है sr by r, capital r by r, small r क्या होता है, Sack 180 by n ठीक है, डिरेक्टली यह relation अगर आपको पता हुआएगा कुछ questions में आप कर पाओगे कम टाइम में, ठीक है, तो यह थोड़ा advanced approach हो गया, इस तरह की questions शायद आपके exam में देखने को ना भी मिले हैं, लेकिन यह आपको पता होनी चीज़े आगे बढ़ते हैं, ठीक है, तो हमने आपको याद करना है, ठीक है, आप कम से कम यह कोशिश करना कि 12 तक आप याद कर लेना, ठीक है, हेप्टागन का 128 डिगरी, और अक्टागन का 135, नोनागन का 140, डेकागन का 144, 11 अगर साइट हैं तो 147 और 12 साइट हैं तो 150, ठीक है, याद कर लोगे तो ज़्यादा रहेगा, अच्छा, बाकि इसका तो आपको याद हो गई, ट्रेंगल का भी पता होता है, स्क्वेर का भी पता होता है, पेंटागन का भी हैकसल का भी, ओक्टागन का भी, ठीक है, इतना हमें वैसे ही याद रहता क्योंकि हम कुश्चन भी करते हैं, बाकि ये वाले आप देख लिए ले ना, क्योंकि कहीं बार क्या होता है, ज़ा हम में कुश्चन आते हैं आपको पहले सी अगर एंगल पता हो, आपको दे रख त है कि सभी के कहते हैं कोई कुश्चन आपके पास आता है कि इच इंटियर एंगल ओफ ड्रैगुलर पॉलिगन इज 120 डिग्री फाइंड दी नंबर ऑफ साइट्स ठीक है या फिर पॉलिगन का नाम पता तो आप देखो कि जैसे इंटियर एंगल इच 120 डिग्री हो गया इसका मतलब वो क्या हो जाएक है एक सगन हो गया कुश्चन में आपको दे सकता है इच इंटियर एंगल इज इक्विल इच इंटियर एंगल है तो डिरेक्टली हमारे पस क्या आ जागा डेकागन 10 साइट्स होंगी ठीक है और कहीं बार रिलेक्शन भी पूछ ले जाता है इनके बीच में तो अभी हम कॉश्चन करेंगे तो वो साइट चीज़े किलियर होंगी किस तरह से हम इन चीज़ों को यूज कर पाएंगे तो यह आप इतना याद कर लेना और एक चीज़ों और याद करना अगर कोई पर्टिकुलर फिगर है उसके नहीं याद रखोगे तो फॉर्मूला सभी चीज़ों के हैं आप राम से निकाल सकते हो सुल्व करके शुरू करते हैं टोटल नो कॉश्चन सम करने वाले हैं इसके और उसमें साइट चीज़े कवर हो जाएंगी सबसे पहला कॉश्चन है एक रेगुलर पॉलीगर है जिसक स्कूर बाइब फॉर कोट थीटा बाइएं कोट बनेटी बाइएं ठीक है तो अगर हम बात करें आप नंबर ओफ साइट कितनी एंड की वेल्यू ट्वैल दे रखी है तो यह हो जागा ट्वैल इंटू साइड की बात करें फोर सेंटिमेटर दे रखी है तो फॉर अग्यएं की बात करें एंड की वेल्यू कितनी तेरत यहां पर ट्वैल साइडिय तो यह हो जाएगा आपके पास छुंद यहां पर एक एक फोर चीज़े के लिए हुई पहला कुशन था असान था अब आगे भढ़ने से पहले मैं आपको यह कहूंगा जो चीज़े हमने पढ़ा ही है एक बार उसे रिवाइज कर लो उसके बाद ही आप कुशन सतानी से सोल कर पाऊए ठीक है जो अगर फोर्मूला जो मैंने बताए हैं वो सारे याद में जो चीज़े मैंने समझाए वो अच्छे से समझ आ गए है तभी कुशन आप सानी से कर पाऊगे वरना थोड़ा टाइम लगेगा ठीक है वो रिवाइज कर लो फिर आगे कुश्चन करना ठीक है मैं स्टार्ट कर रहा हूं आगे कुश्चन में क्या है यहां पर हमें दे रखा है टोटल नंबर ओफ डाइगनल्स कितने हैं 27 हमसे पूचा गया है नंबर ओफ एक्स्टिरियर अंगल्स बता दो ठीक है हमने क्या पड़ाता एक फॉनलो होता है टोटल नंबर ओफ डाइगनल्स कितने होते हैं n इंटू n-3 by 2 हम TWE बताना है टोटल of exterior angles कितने होंगे अब यहाँ पर आप एक चीज़ धियान रखना यह n क्या है यह हमारा interior angle होते हैं ठीक है number of interior angles हम n से denote करते हैं तो इसे solve करेंगे सबसे पहले तो हम n की value निकालने पड़ेगी n into n-3 यह कितना हो रहा है आपके पास यहाँ पर 27 into 2 कितना हो जागा यह हो जाएगा 54 अब यहाँ पर आप यहाँ तो इसे quadratic equation बना के solve करोगे वरना जो मैं तरीका पसंद करता हूं यहाँ पर आपने देखा n और n-3 इनके बीच में 3 का gap है और 54 को हम कुछ इस तरीके से ब्रेक करेंगे कि कि किन तो नमबर को multiply करने के बाद हमें 54 मिल जाए और उनके बीच में difference भी 3 का हो तो 54 आपको पता है 54 क्या होता है 9 into 6 होता है ठीक है तो directly हम यहाँ से अपनी value मिल जाएगी तो बहुत जादा सोचना नहीं है बहुत छोटी सी calculation है ठीक है इसकी practice आपको होनी चीए कि इस तरह से कैसे करना है तो अब आप compare कर लो n की value कितनी होगी n की value आपकी यहाँ से 9 आ जाएगी और n-3 की value 6 तो n की value कितनी आ गई 9 number of interior angles कितने आ गए हमारे पास जो regular polygon दे रखा है 9 तो 9 अगन figure बन रही है अब आप से पूछा number of exterior angles तो यहाँ पे गलती मत करना n निकाल के 9 पे टिक मत कर देना answer मैंने आपको बताया था जो number of interior angles होते हैं उसके दूने होते हैं हमारे number of exterior angles तो number of exterior angles कितने हो जाएंगे हमारे 9 into 2 यह हो जाएगा 18 18 हमारा इस question का answer आजाएगा question हो गया खतम ठीक है अगला question find the ratio of the measure of an interior angle of a regular octagon to its exterior angle ठीक है आप से किसका ratio पूछा गया है ratio पूछा गया है interior angle versus exterior angle of a regular octagon ठीक है अभी मैंने आपको कुछ याद करने को कहा था मैंने कहा था regular octagon का interior angle याद कर लेना कितना होता है 135 डिग्री होता है अगर 135 degrees का interior angle है तो exterior angle कितना हो जाएगा interior और exterior angle दोनों का sum कितना होता है 180 degree इसका मतब exterior angle कितना हो जाएगा या आपका 45 degree हो जाएगा ratio की बात करें तो 3 ratio बना आपका question का answer आगया question खतम ये हो गया एक तरीका इसे निकालने का अगर आपको value याद है लेकिन यहापे octagon नहीं ह और interior angle के बीच में ratio बता दो या interior angle या exterior angle के बीच में ratio बता दो तो उस case में हम क्या करेंगे ठीक है तो आब यहाँ पर हमें क्या पता है octagon है octagon की each side कितनी होती है octagon के अंदर 8 sides होती है हमारे पास number of sides की बात करें 8 होती है ठीक है हमें ratio बताना है interior angle versus exterior angle तो each interior angle के अगर हम मैं exterior angle बताना हो तो उसका formula यह होता है exterior angle की बात करू exterior angle का formula क्या होता है यह होता है 360 degree बाइन कर ठीक है आपको इन दोनों टोनों के बीच का ही ratio बताना है तो यह क्या हो जाएगा आपके पास i ratio यह जाएगा आपके पास n-2 into 180X by N ratio 360 by तो यह वो जाएगा आपके पास n-2 रेश्यो ठीक है तो यह आपके पास बन गया उक्टागन था तो आठ साइट थी तो 8-2 करोगे तो 6 रेश्यो दो यह वो जाएगा 3 रेश्यो एक ठीक है कुश्चन ऐसे निकाला जा सकता है वरना एक रिलिक्षन हमारे पास यहाँ पर और निकल के आया इसे भी आप याद रख सकते हो कि कि अगरे अगर दिवाइड़ वाइंटियर एंगल आपको दिया जाए किसी भी पर ट्रेगुलर पोलीगन के अंदर तो वह होता है एन अपॉन में एनवाइनस टो टू अपॉन में एन माइनस टू ठीक है यह चीज़ याद रह जाएगी आगे भड़ते हैं question में हमें दे रखा है if one of the interior angles of a regular polygon is 9 by 8 of each of a regular hexagon find the number of diagonals of the polygon यदि निमित भभुज के आंतरिक कोनों में से एक निमित शटभुज के परतियक आंतरिक कोन का मान 9 by 8 है भभुज के विकरनों की संख्या ग्याद करें एक हमारे पास है regular polygon और एक हमें दे रखा है regular hexagon ठीक है interior angle की अगर हम बात करें उनके interior angle का ratio भी हमें कितना दे रखा है 9 ratio 8 दे रखा है आपको बताना है find the number of diagonals of the polygon इस वाले जो polygon है regular polygon इसके number of diagonals हमें ग्याद करने है ठीक है अगर हम बात करें hexagon की तो hexagon का each interior angle कितना होता है hexagon का each interior angle होता है आपका 120 degree का ठीक है और यह 9 by 8 ratio दे रखा है तो एक ratio की value के अगर हम बात करें एक ratio की value कितने हो जागी 120 by 8 कर देंगे यह हो जाएगा आपके पास 15 डिग्री एक ratio की value 15 डिग्री नो ratio की value कितने हो जाएगी 9 into 15 यह आपको दे देगा 135 डिग्री कोई दिक्कत यहाँ पर नहीं interior angle के बीच में आपको ratio कितना दे रखा था 9 ratio 8 दे रखा था तो जो हमारे पास जो दूसरी figure आई है उसका particular each interior angle कितना हो जाएगा जो regular polygon है regular polygon का interior angle हो गया आपके पास 165 डिग्री ठीक है interior angle इतना तो exterior angle की बात करूँ तो exterior angle कितना हो जाएगा 180 minus 165 यह देगा आपको 45 डिग्री क कोई दिक्कत नहीं exterior angle इतना हो गया अगर मैं बात करूँ यहां पर number of sides की जो हमारा regular polygon है तो वो कितना हो जाएगा 360 by external angle हो जाएगा 360 by E तो यह हो जाएगा आपके पास 360 by 45 डिग्री यह आपको दे देगा यहां पर 8 ठीक है तो हमारे पास number of sides आ गई जो हमारे पास regular polygon है उसक आपसे यह तो बूचा गया नहीं कि octagon है क्या है आपसे पूचा गया number of diagonals of the regular polygon तो number of diagonals की बात करें number of diagonals कितने हो जाएगे number of diagonals हो जाएगे आपके n into n minus 3 by 2 तो यह हो जाएगा 8 into 8 minus 3 by 2 यह हो जाएगा 8 into 5 by 2 यह आपको दे देखा यहां पर 40 by 2 और आपका अंसर जाएगा 20 20 आपका इस question का answer हो जाएगा question खतम अच्छे आप यहां पर आप देखोगे starting में हमने क्या करा हमने ratio दे रखा था interior angle का regular polygon का और hexagon का वो था 9 ratio 8 ठीक है अगर आपको यहां पर पता नहीं होता कि hexagon का angle कितना है hexagon का interior angle 120 degree होता है तो आपको क्या करना पड़ता पहले hexagon का interior angle न fix करते हैं जो हमारा formula था interior angle निकालने का वो यहां पर लगाते हैं उसके बाद आप पास 120 degree आता फ्री हां पर put करके आप value निकाल दे तो थोड़ा लंबा खिज जाता है इसलिए मैंने कहाता कि कुछ value आपको याद होनी चीए ठीक है कि hexagon का interior angle कितना होता है nonagon का कितना होता है octagon का कितना होता है ठीक है अगर आपको interior angles वैसे भी पता होते तो आपको इतना ज़्यादा महनत भी नहीं करनी होती जैसे यह आपने देखा 8 ratio 9 दे रखा है अगर आपको दिमाक में यह बैठा हुआ है कि hexagon का each interior angle कितना होता होता है 120 degree होता है ठीक और दूसरी फिगर क्या हो सकती है जो रिश्यो आपको 8 रिश्यो 9 में काड़ दे तो आपको 135 डिगरी का भी पता होगा और यह 15 से काड़ते हैं तो यहां Sum of all interior angles of a regular polygon is 1080 degree, find the number of diagonals, ठीक है, all interior angles का sum कितना दे रखा, आपको 1080 degree दे रखा है, आपको number of diagonals ज्याद करने है, ठीक है, again simple question है, यह तो सिधा, 1080 degree क्या है, आपका sum of interior angles यह किसके ब्राबर होता है, n-2 into 180 degree, ठीक है, इसके ब्राबर होता है, 180 degree, इससे यह काट होगे आप, तो कितना चला जाएगा यह आपका, 6 times n-2 की value कितने आ गई, 6, n की बात करें, n की value कितने आ गई, 8, ठीक है, हमसे पूछा गया, find the number of diagonals, इसमें diagonals कितने होंगे, number of diagonals का formula क्या होता है, n-3 by 2, तो put कर देते हैं, यहाँ पे 8, 8-3, 5 by 2, यह आगया, आपके पास 20, question का अंसर आगया 20, question में हमें क्या दे रखा है, ratio of n interior angles to n exterior angles of a regular polygon is 7 ratio to find the number of interior angles, ठीक है, एक हमारे पास एक regular polygon है, जिसमें n interior angle है, तो exterior angle n है, हम उनका ratio हमें दे रखा है 7 ratio to find the number of interior angles, ठीक है, अगर मैं सभी interior angles के समक्री बात करूँ, तो अगर हमारे पास n interior angles हैं, और each interior angle i के बराबर है, तो n into i हो जाएगा, total interior angles, इनका ratio, n exterior angle हैं, और each exterior angle का angle मैं अगर e मान लूँ, तो यह हो जाएगा, यह आपको दे रखा है ratio of n interior angles, ratio ratio of n exterior angles is 7 ratio 2, आप से पूछा क्या क्या है, find the number of interior angles, number of interior angles कितने होगी, तो यह n की value बेसिकलिए आपको निकालनी है, क्योंकि आपको पता है number of interior angles किसके बराबर होते हैं, number of sides के बराबर होते हैं, ठीक है, n हम number of sides को मान के चलते हैं, कि कितने number of sides हैं, तो हमें basically n की value निकाल नहीं है और यह चीज़ें हमें दे रखी है तो आप देखो कि यह ratio में अगर मैं यहाँ पर n से n काड़ दूं तो each interior angle ratio each exterior angle कितना हो जाएगा आपके पार 7 ratio 2 हो जाएगा यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं हम सभी लोगों को पता है interior angle plus exterior angle कितना बनाता है यह कि आपका बराबर होता है 360 degree के oh sorry 180 degree के ठीक है यह दोनों मिशल linear pair बनाते हैं मतलब जो 9 ratio हो गया 7 plus 2 9 ratio की value कितनी हो गई आपके पास 180 degree हो गई तो अगर मैं यहाँ पर 1 ratio की बात करूं तो 1 ratio की value कितनी हो जाएगी 1 ratio की value हो जाएगी 1819 that is 20 degree 2 ratio की बात करूं तो 2 ratio की value कितनी हो जाएगी आपके पास 2 into 20 that is 40 degree तो अगर हम बात करें यहाँ पर 2 ratio इसकी value कितनी हो गई 40 degree हो गई यह किसके ब्राबर हो गए आपका each exterior angle एक exterior angle की value कितनी हो गई 40 degree हो गई अगर हम बात करें number of sides की तो वो कितनी हो जाएगा हमने पढ़ाता formula 360 by e ठीक है sum of all exterior angles कितना होता है 360 degree होता है अगर मैं उसे each exterior angle को statewide कर दो तो number of sides मारे पस निकल जाएगा ठीक है तो यह कितना हो जाएगा 360 by e यह हो जाएगा 360 by 40 और आपका इस question का answer क्या जाएगा number of sides आपकी कितनी हो जाएगे 9 हो जाएगे number of sides 9 हो गई तो each interior number of interior angles भी कितनी हो जाएगे यह भी 9 हो जाएगे अगर आपसे पूला जाता है number of exterior angles कितने हो जाएगे तो वो 9 into 218 हो जाते है लेकिन आपसे क्या पूछा गया था number of sides number of interior angles पूछा गये है तो वो कितना हो जाएगा 9 हो जाएगा question आपका हो गया खतम question में हमें क्या दे रखा the ratio between the number of sides of two regular polygons A and B is one ratio 2 हमें दो regular polygon दे रखे है A और B ठीक है इसमें sides का ratio number of sides का ratio हमें कितना दे रखा है कितना 2 ratio 3 हमें बताना है number of sides in these polygons मतलब हमें N1 और N2 की value बताने है ठीक है इस question को अगर हम option की help से करेंगे तो आप यह देखो के दो value जा रही हो option में तो वह one ratio two में होने चाहिए मतलब अगर आपके option में आपके चार चार आठ पांच नो और यहां पर तीन साथ और यहां पर होता आपके पास चार और छे तो यहां पर option की helps आप कैसे करते हैं आपको पता है number of sides का ratio आपको कितना दे रखा है यहां पर one ratio two दे रखा है तो यहां पर क्या हो जाएगा इसी case में आपका one ratio two बनता तो यही आपका answer हो जाता अगर option ऐसे होते ठीक है तो यहां पर option की help से आप इस तरह किसे ले सकते हो दो option होते तो फिर elimination करते हैं और कुछ चीज़े हम देखते ठीक है तो यह तो यह तरीका हो गया बाकि basic से हम कैसे करेंगे यह देख लो ठीक है number of sides का ratio दे रखा है a और b के अंदर तो यह हो रखा है na और nb यह आपक number of sides minus 2 into 180 degree by na divided by अगर हम interior angle की बात करें b polygon की तो यह हो जागा nb minus 2 into 180 divided by nb ठीक है तो यह 2 ratio 3 के हमें बराबर दे रखा है इससे solve करेंगे ठीक है एक तो हमारे पास यह relation है na और nb में एक यह है इससे solve करने के बाद हम value निकाल सकते है na और nb की जो हमें बता लिए अब इसके लिए हम short तरीका क्या यूज करेंगे देखो यहाँ पर na और nb की जगा यूज करने की जगा हम क्या यूज कर सकते हैं इससे मैं माल लेता हूँ 1x और इससे माल लेता हूँ 2x ठीक है तो यहाँ पर na nb की जगा 1x 2x replace कर देंगे तो यह हो जाएगा आपके पास x minus 2 by x यह हो जाएगा 2x minus 2 by 2x ठीक है यहाँ पर इस x से x कट गया एक सोस्ती से x सोस्ती कट गया आपके पास यहाँ पर बचेगा 2 into x minus 2 divided by 2x minus 2 और यह किसके ब्राबर आगया आपके पास 2 by 3 के ब्राबर आगया ठीक है इस 2 से यह 2 कट गया तो आपके पास आजाएगा 3x minus 6 equals to 2x minus 2 और यह हो जाएगा आपके पास x equals to 4 x की value 4 आगयी एनने की बात करें एनने कितना था आपके पास x था तो एनने हो गया 4 एन बी की बात करें एन बी कितना था यह था आपके पास 2x तो यह 2 into 4 यह हो जाएगा यह question खतम हो गया यह आपका इस question का final answer आजाएगा that's it ठीक हिंदी वाले में यह थोड़ों सा लग लि आपको यहां पर ratio of interior angles कितना देर का 2 ratio 3 ठीक है अगर आपको angles याद होते थोड़ अगर आप सोच पाते तो आपको बता है यहां पर 2 ratio 3 है एक square होता है जिसका angle होता है 90 degree interior angle एक होता है आपके पास octagon जिसका interior angle होता है 135 degree ठीक है आप इसे काट होगे तो यह 2 ratio 3 आता है तो directly पहले वाले case में side कितनी है 4 है दूसरे वाले case में side कितनी है 8 है ठीक है और फिर क्या हो जाता 1 ratio 2 आपको side यह भी match कर रहा है तो आपका directly answer आजाता ठीक है यह बहुत practice के बाद आप से होगा इस तरह से बाकी basic तरीका यह है तो आपको इस तरीके से examने करने होंगे इस type के questions clear ह होगी यह चीज next question इसी तरह का in two regular polygons the ratio of the number of sides is five ratio for if the difference between their interior angles is if the difference between their interior angles is six degree find the number of sides in the polygon ठीक है हमें दो polygon दे रखी है अगें A और B polygon मान लेता हूं ठीक है number of sides के बीच में ratio भी दे रखा है N A ratio N B आपको कितना दे रखा है यहां पर 5 ratio 4 दे रखा है आगे question में कहता है उनके interior angles के बीच का difference 60 degrees दे रखा है number of sides बताने है पिछले वाले case में क्या दे रखा था आपको ratio दे रखा था interior angles के बीच में इस बार difference दे रखा है interior angles के बीच में आपको number of sides बतानी है polygon में कितनी sides होंगी clear हो गई यह चीज ठीक है तो हमेंने यह पढ़ा है N A by N B कितना हो जाएगा 5 ratio 4 इसे मैं 5x माल लेता हूं इसे 4x माल लेता हूं ठीक है difference between interior angles निकालना दे रखा है हमें सी कितना 6 ठीक है तो अगर हम 8 triangle की बात करें इसका एक each interior angle कितना हो जाएगा है इसका हो जाएगा आप पे पास यह हमने N A को कितना माना है यह हमने माना है 5x तो यह हो जाएगा 5x minus 2 into 180 divided by 5x minus फिर क्या होगा बी की बात करें यह हो जाएगा N B कितना है 4x तो यह हो जाएगा 4x minus 2 into 180 divided by 4x और यह किसके बराबर हो जाएगा आपका 6 के बराबर हो जाएगा इसे solve कर लेंगे इसे solve करने के बाद आपके पास x की value आजाएगी ठेक है x की जो value आएगी उसे 5 से multiply कर दोगे तो आपके पास number of sides आजाएगी पहले polygon की और अगर हम इसे 4 से multiply कर देंगी तो number of sides आजाएगी second polygon की यह आपको खुद solve करके comment box में answer बताना है हम भी देखें कितने लोग पूरी वीडियो देखते हैं next question number of sides in a regular polygon is 360 degree find the measure of each interior angle ठेक है एक polygon है regular जिसकी number of sides 360 है find the measure of हमें सभी interior angles का measure बताना है कि कितने कितने degree का एक interior angle होगा तो मैंने starting में ही बताया था अगर आपके number of sides 360 दे रखी है regular polygon में तो each interior angle कितने हो जाता है 179 डिगरी का ठेक है तो अब कैसे करना एक बार समझ लो ठेक है measure of each interior angle वो क्या होता है formula बहुत बहुत बार यूज कर सके हैं यह होता है आपके पास n-2 into 180 by n ठेक है यहां पर 368 sides है तो 360 minus 2 into 180 by 360 तो यह कट जाएगा आपके पास 2 उपर बचेगा आपके पास 358 by 2 और यह आजाएगा आपके पास 179 ठेक है question खतंब हो गया आपको question कांसर जाएगा 179 डिगरी यह मैंना आपको याद करने के लिए तक कईम बार ऐसे statement बिष्ट आ जाता है वारना basic से तो आप ऐसे निकाल ही सकते हो इसमें तो कोई दिक्कत है ही नहीं किलियर हो गई यह चीज ठीक है तो यहां पर mostly हमारा polygon complete हो गया एक चोटा सा case हो रहा है वो भी आप समय लो ठीक है star figures जो होती है इसका एक चोटा सा relation होता है question आपसे बनता है वह question क्या होता है आपसे पूछा जाएगा यहां पर A B C D E आपसे value पूछी जाएगी A plus B plus C plus D plus E की ठीक है और ऐसे ह यहां पर अगर इस figure की बात करें A B C D E and F ठीक है इन्हें हम इस star figures कहते हैं आपसे इनमें जो यह भारी angles होते हैं इनका sum पूछा जाता है इनका sum कितना होगा तो इसके लिए मैं direct formula बता देता हूँ यहां पर कितनी vertices बन रही हैं भार 1,2,3,4,5 ठीक है direct formula होता है इसका N minus 4 into 180 degree ठीक है तो यहां पर vertices कितनी है 5 है तो यह हो जागा 5 minus 4 into 180 और यह हो जागा 180 degree ठीक है इस question का answer A plus B plus C plus D plus E कितना हो जागा 180 degree अब यहां पर आप इस figure में into 180 तो यहां पर 6 vertices है A, B, C, D, E and F तो यह हो जागा 6 minus 4 into 180 degree तो इस question का answer आजाएगा आपके पास 2 into 180 degree यह हो जाएगा 360 degree ठीक है directly आपको यह बस formula यहाद रखना है बागे कुछ नहीं करना exam question आएगा direct आएगा पुट करके अपना answer निकाल लो कि इसके derivation पर कहीं भी आपको ज जाने की जुरूत नहीं है ठीक है इस तरह से figures यह सारी बन सकती है इनमें कुछ भी पूछा जा सकता है यह सारी star figures होती है हमारी अब जैसे यह वाला है इसमें आगर आप से पूछ लिया जाए exterior angle का sum क्या होगा इस exterior angle का तो यह sum हो जाएगा आपके पास a, b, c, d, e, f, and g तो total 7 हो गई तो यह हो जाएगा 7-2, 7-4 into 180 degree तो यह 3 into 180 degree यह हो जाएगा 540 degree ठीक है इन सभी का sum a, b, c, d, e, f, g का मिला के 540 degree आपके पास बन जाएगा तो that's it guys, हमारा आज का शिश्चे नहीं खतम होता है और सारी चीज़े हमने यहाँ पर discuss करी ही लिए हैं अगर आपको किसी भी question में कोई without है तो comment box में आप comment करके पूच सकते हो, अगर मैंने पढ़ लिया तो मैं उसका reply जरूर करूँगा, जल्दी मिलेंगे नए शेटिन मे जिसमें हम और चीज़ डिसकस करेंगे, तब तक के लिए बाइबाइ, टेक केर, आपको दिन श्रूव हो, जाएंद